जैसा कि आप सभी को मालूम ही होगा कि जो आप लोग का result है वो आज पब्लिक होने वाला है। तो आप लोग के द्वारा कमेंट किया गया था कि सर हम लोग का जो result है आखिर आज कितने बजे तक आ जाएगा, तो इसी टॉपिक के ऊपर फुल डिस्कशन करने वाले हैं। तो स्वागत है आप सभी के अपने youtube channel diploma classes में। तो कैसे हैं आप लोग? तो उम्मीद करता हूँ काफ़ी बढ़िया होंगे और counselling के बाद आप सभी लोग इस इंतज़ार में होंगे कि आपका कौन से इंजीनियरिंग कॉलेज में कौन सा ब्रांच अलॉट होगा। वैसे आपको तो ब्रांच मालूम ही होगा, बस आपको इंजीनियरिंग कॉलेज मिलने का वेट है। तो आप लोग का जो counselling है वो फाइनली 7 सितंबर से लेकर के 10 सितंबर तक कंप्लीट करा लिया गया था। इसके बाद जो आप लोग का result का डेट है वो आज है, यानी 13 सितंबर को है। इसके बाद आप लोग का जो एडमिशन है 14 और 15 सितंबर को होगा। इसके साथ साथ आप सभी को एक बात बता दें, जिनको भी एमसीई मोतिहारी मिलेगा यानी मोतिहारी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग, तो अगर आपको कुछ भी हेल्प चाहिए होगा हमसे यानी डिप्लोमा वाले सर से, तो आप सभी लोग हमारे पास message या कॉल कर सकते हैं, क्योंकि हम भी अभी उसी कॉलेज के फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं। और आप सभी को बता दें, जो मेरा पॉलिटेक्निक का सेशन था आप सभी को पता ही होगा 2017 से 20 था। कब से? 17 से 20 था, लेकिन हम एक साल गैप कर दिए थे क्योंकि हमको बीटेक नहीं करना था। फिर बाद में सोचे कि चलो बीटेक कर लेते हैं। तो अभी हम फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं, हमसे कुछ भी हेल्प चाहिए होगा तो आप लोग बिल्कुल हेल्प ले सकते हैं। मेरा जो मोबाइल नंबर है अट्ठासी तिहत्तर अंठानवे तिरासी अट्ठासी। आप लोग सिर्फ व्हाट्सएप पर message कीजिएगा। कहाँ पे? सिर्फ आप लोग व्हाट्सएप पर message कीजिएगा अगर आपको एमसीई मोतिहारी कॉलेज मिलता है तो। तो चलिए आप सभी को बता दें, जो आप लोग का result है counselling का वो आखिर आज कितने बजे तक आ जाएगा। तो आप सभी को बता दें, पिछले बार क्या हुआ था, ग्यारह बजे के बाद पब्लिक हो गया था। कब? ग्यारह बजे के बाद पब्लिक हो गया था। लेकिन अब की बार जो आप लोग का result है वो bcece के ऑफिशियल वेबसाइट पे आज दो बजे के बाद, दो बजे के बाद पब्लिक हो जाएगा। उसके बाद आप सभी को सीधे bcece के साइट पे जाना है, जहां पर लिखा होगा bcece le allotment letter, वहां पर क्लिक करना है और अपना यूजर आईडी, वहां पे आपको अपना रोल नंबर, उसके नीचे आपका जो पासवर्ड बना होगा वो, उसके नीचे सिक्योरिटी पिन को डालना होगा। उसके पास आप, उसके बाद आपके पास ओटीपी जाएगा, ओटीपी को वेरीफाई करना होगा। और उसके बाद आप लोग देख लीजिएगा कि आपको कौन से इंजन, अ, इंजीनियरिंग कॉलेज में कौन सा ब्रांच अलॉट हुआ है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर शाम को लाइव सेशन में, तब तक के लिए थैंक यू। और आप सभी लोग आज शाम का जो लाइव सेशन होगा उसमें बिल्कुल जुड़िएगा, आपके जो भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चंस होगा सभी को क्लियर कर देंगे। जैसे कि एडमिशन में क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, एडमिशन का प्रोसेस क्या होता है, एडमिशन में कितना पेमेंट देना होता है, सब कुछ ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आप सभी को जो शाम का लाइव सेशन होगा उसमें आप सभी को बता देंगे।